Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग पढ़ रहे हैं जो आपकी NCERT बुक के साथ में hamara_rajasthan स्कूलों में इस वक्त चल रही है, वही हम पढ़ रहे हैं। क्लास एट्थ को हम पढ़ रहे हैं, चैप्टर नंबर फाइव उद्योग हमने स्टार्ट कर दिया था। तो हमने आधा चैप्टर पढ़ लिया था जिसमें हमने लघु और कुटीर उद्योग के बारे में पढ़ा था, हथकरघा उद्योग के बारे में पढ़ा, कृषि आधारित और खनिज आधारित लघु उद्योग, उद्योगों के बारे में हमने पढ़ा था राजस्थान के अंतर्गत। तो आज हम वृहद उद्योगों को पढ़ेंगे। वृहद उद्योग यानी कि बड़े पैमाने पर चलने वाले उद्योग, ठीक है। तो इससे पहले जो मैंने पढ़ाया आपको उसमें से एक क्वेश्चन का आंसर आप दीजिए। क्वेश्चन ध्यान से सुनिए कि मैरीनो खादी कहाँ की प्रसिद्ध है? राजस्थान में मैरीनो खादी कहाँ की प्रसिद्ध है? ठीक है, कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जो है वो बिल्कुल दीजिएगा, क्योंकि आप लोग जो है कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, क्वेश्चन आपको कहीं से भी पूछा जाए, कोई भी पूछे, वहां पर आप आंसर दें। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं वृहत उद्योग। वर्तमान में राजस्थान में औद्योगिक विकास तेजी से हो रहा है। विभिन्न विकास योजनाओं के माध्यम से उद्योगों के विकास हेतु आवश्यक आधारभूत सुविधाओं का विस्तार किया गया है। तो आधारभूत सुविधाएं जो हैं उद्योग के लिए क्या-क्या रहेंगी, जैसे कच्चे माल की उपलब्धता जो कम थी पहले, अब इस पर ध्यान दिया जा रहा है। ऊर्जा के साधनों पर ध्यान दिया जा रहा है, जल, परिवहन, संचार, बैंकिंग व्यवस्था। तो इनकी तरफ यदि ध्यान दिया जाएगा तो औद्योगिक विकास जो है वह और भी तेज गति से होगा। वृहद उद्योगों में तेजी से विकास होने के कारण वर्तमान में राज्य को औद्योगिक दृष्टि से राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिली है। तो वृहद उद्योगों में कौन-कौन से उद्योग आ जाएंगे, जैसे सूती वस्त्र उद्योग है, सीमेंट उद्योग है, चीनी उद्योग है। तो ये सभी जो हैं बड़े उद्योगों की श्रेणी में आ जाएंगे, ठीक है। वहीं लघु और कुटीर उद्योग की श्रेणी में जैसे हमने देखा था लास्ट वीडियो में, मिट्टी से बर्तन बनाना, बांस से जो है, जो टोकरी बन रही थी वो हमने देखा, और हस्त जो हथकरघा उद्योग है, हाथ से जो है वस्त्र बनते हैं, ठीक है, वो सभी लघु कुटीर उद्योग में आएंगे। और बड़े पैमाने पर जो उद्योग होते हैं जिसमें सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग आ जाएगा। यह राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग है। तो इसको ध्यान में रखना है कि सूती वस्त्र उद्योग जो कि राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग है। इसकी मिल जो है अजमेर जिले के ब्यावर में द कृष्णा मिल्स लिमिटेड अठारह सौ नवासी में स्थापित की गई थी, ठीक है। वर्तमान में भीलवाड़ा, जिसे हम वस्त्र नगरी कहते हैं, राजस्थान का प्रमुख वस्त्र उत्पादक क्षेत्र है।
भीलवाड़ा को राजस्थान की वस्त्र नगरी एवं राजस्थान का मैनचेस्टर कहा जाता है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है वो सभी लाइनें जो हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात कि सबसे प्राचीन उद्योग जो है वृहत उद्योग के अंतर्गत कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग है। सबसे पहले इसकी मिल जो है अजमेर में खोली गई थी और वर्तमान में जो भीलवाड़ा है वह राजस्थान की वस्त्र नगरी कहलाती है और राजस्थान का मैनचेस्टर कहा जाता है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। वस्त्रों की रंगाई, छपाई और बंधेज कार्य हेतु जयपुर, सांगानेर, बगरू, जोधपुर, चूरू, बीकानेर, नागौर जो है वो प्रमुख केंद्र हैं, जहाँ पर वस्त्रों की रंगाई होती है, छपाई होती है और बंधेज कार्य होता है। तो जोधपुर का जो साफा है वह मशहूर है, मेवाड़ की जो पगड़ी है वह मशहूर है। ठीक है, तो यहाँ वस्त्रों की रंगाई छपाई का काम कहाँ होता है? जयपुर में, जोधपुर में, बीकानेर में, चूरू और नागौर में। राज्य में हनुमानगढ़, गंगापुर एवं गुलाबपुरा भीलवाड़ा की सहकारी वस्त्र मिलों को मिलाकर राजस्थान राज्य सहकारी स्पिनिंग एवं जिनिंग मिल संघ की स्थापना की गई है, जिसे स्पिनफेड कहा जाता है। मैंने यहाँ से यहाँ तक जो आप लोगों के लिए बताया है इम्पोर्टेंट, तो ये आप जो है वो बिल्कुल अच्छे से ध्यान में रखेंगे यहाँ तक। ठीक है, तो सूती वस्त्र उद्योग के बाद में वृहद उद्योग में आ जाएगा सीमेंट उद्योग। राजस्थान में सीमेंट उद्योग में भारत का अग्रणी राज्य माना जाता है। सीमेंट उत्पादन के लिए क्या-क्या चाहिए होता है? चूना पत्थर, जिप्सम और कोयला जो है वह कच्चे माल के रूप में प्रयोग में आता है। देखिए, चूना पत्थर और जिप्सम जो है वो राज्य में पर्याप्त मात्रा में मिल जाता है, लेकिन जो कोयला है वह मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ आदि अन्य राज्यों से मंगवाया जाता है। तो सबसे पहले तो आप ध्यान में रखें कि सीमेंट उद्योग के लिए यानी सीमेंट बनाने के लिए कच्चा माल में चूना पत्थर, जिप्सम और कोयला, ये तीन चीजें जो है वो प्रयोग में ली जाती है। ठीक है, जिसमें चूना पत्थर और जिप्सम जो कि कच्चा माल है वह राजस्थान में उपलब्ध है, लेकिन जो कोयला है वह मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से मंगवाना पड़ता है। राज्य का पहला सीमेंट कारखाना 20वीं सदी के दूसरे दशक में बूंदी जिले में स्थित लाखेरी में खोला गया था। ठीक है, तो बहुत अच्छे से ये चीज ध्यान में रख लेनी है। हमने सूती वस्त्र के बारे में देखा था कि सूती वस्त्र जो है वो सबसे पहली मिल अजमेर में खोली गई, वहीं सीमेंट उद्योग बूंदी जिले के लाखेरी में खोली गई। कच्चे माल की उपलब्धता के कारण चित्तौड़गढ़ जिला सीमेंट उत्पादन के लिए आदर्श जिला माना जाता है। तो यहाँ पर आदर्श जिला माना जाता है जहाँ पर चित्तौड़गढ़ जिला जो है, यहाँ कच्चा माल जो है वो हमें मिलता है और वह भी चूना पत्थर और जिप्सम।
राज्य में Birla cement works Chittorgarh, Udaipur cement work Udaipur, Mangalam cement Kota, JK white cement Nagaur, Shree cement Beawar या अजमेर, जेके सीमेंट वर्क निम्बाहेड़ा आदि कई प्रमुख सीमेंट कारखाने हैं। ठीक है, तो थोड़ा ये भी ध्यान में रखें कि कौन-कौन से कारखाने जो है वह कहाँ पर हैं। और तीन चीजें जो कि सीमेंट के लिए कच्चे माल में प्रयोग होती हैं, चूना पत्थर जिप्सम राजस्थान में मिल जाता है, कोयला जो है वो मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से मंगवाया जाता है, और वहीं बूंदी जिले के लाखेरी में सबसे पहली सीमेंट उद्योग जो है वह खोला गया था। फिर देखें वृहद उद्योग के अंतर्गत तीसरा जो उद्योग आता है वह है शक्कर उद्योग यानी चीनी उद्योग। चीनी किससे बनती है? गन्ने से बनती है। तो जहां की भूमि थोड़ी सी नम होगी वहीं पर गन्ना जो है अधिक पैदा होता है। ठीक है, यह एक कृषि आधारित उद्योग है जिसका कच्चा माल क्या है? गन्ना है। तो चित्तौड़गढ़ जिले के भूपाल सागर में राजस्थान की पहली शक्कर मिल जो है वो 1932 ईस्वी में द मेवाड़ शुगर मिल्स निजी क्षेत्र में स्थापित की गई थी। पहली शक्कर मिल जो है वह मेवाड़ शुगर मिल्स निजी क्षेत्र में स्थापित की गई थी। कहाँ? चित्तौड़गढ़ में। राज्य में गंगानगर में एवं बूंदी जिले के केशोराय पाटन में चीनी मिलें स्थापित की गईं। इसके अलावा राज्य में धौलपुर है, उदयपुर में कांच उद्योग, जयपुर, कोटा, भरतपुर, चित्तौड़गढ़, गंगानगर में घी उद्योग, वनस्पति घी उद्योग और नागौर में नमक उद्योग है। तो यह भी जाने, यहाँ पर जो भी बॉक्स में लिखा होता है वो बेहद पढ़ना जरूरी होता है। ठीक है, सरकार द्वारा तीव्र औद्योगिक विकास एवं रोजगार के साधनों में वृद्धि के उद्देश्य से विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र का निर्माण किया जाता है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, जिन्हें सेज कहा जाता है। ठीक है, सेज की जो है वो फुल फॉर्म एग्जाम में पूछी जाती है। क्या है? एस से स्पेशल, ई से इकोनॉमिक्स और जेड से जोन। ठीक है, राज्य का सबसे बड़ा सेज जो है कहाँ पर है, यानी विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र सीतापुर और जयपुर में स्थापित किया गया है। तो ये भी थोड़ा सा ध्यान में रख लेना है कि सीतापुर और जयपुर में सेज जो है वह स्थापित किया गया है। आओ अभ्यास करें। आपके दैनिक जीवन में उपयोगी ऐसी वस्तुओं की सूची बनाइए जिनका निर्माण किसी उद्योग में हुआ है। अपने शिक्षक शिक्षिकाओं की सहायता से आपके जिले के प्रमुख उद्योगों की सूची बनाकर उनसे संबंधित जानकारी एकत्रित कीजिए। तो ये एट्थ क्लास के बच्चों के लिए है। तो यहाँ हमारा चैप्टर जो है उद्योग का complete हो गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यदि आप टेंथ क्लास पढ़ेंगे, इलेवन ट्वेल्थ पढ़ेंगे तो हो सकता है वहां पर ये फैक्ट जो है वो आपको ना मिले, थोड़ा सा बढ़कर आपको वहां मिलेगा, लेकिन इन छोटी क्लासेस में जो भी पॉइंट है वो भी बेहद इंपॉर्टेंट है।
शब्दावली देखिए, उद्यम यानी कि व्यवसाय और औद्योगिक का अर्थ है उद्योग संबंधी। तो ये शब्दावली जो है वो मैं क्यों पूछती हूँ, उसका भी एक रीजन है कि सभी के हिंदी सब्जेक्ट होता है तो हिंदी में हर शब्द जो है वह भी आपको पता होना चाहिए कि इसका अर्थ क्या है। औद्योगिक यानी उद्योग संबंधी, बंधेज धागे से बांध कर रंगाई प्रक्रिया से वस्त्र तैयार करना, मौसमी उद्योग किसी मौसम विशेष में चलने वाला उद्योग और रीको राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं विनिवेश निगम। तो चलिए अभ्यास प्रश्न करते हैं, यहाँ से ये पता लगेगा कि चैप्टर जो है कितना अच्छे से समझ में आया। निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग है? तो मैंने आपको पढ़ाया, अभी ही पढ़ाया है कि सूती वस्त्र उद्योग सबसे प्राचीन उद्योग है, वृहत उद्योग की श्रेणी में आता है। चूना पत्थर जिप्सम का उपयोग किस उद्योग में किया जाता है? तो चूना पत्थर, जिप्सम और कोयला किसमें आता है इसका प्रयोग? कच्चे माल के रूप में यह सीमेंट उद्योग में प्रयोग में आता है। अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न देखिए, ग्रेनाइट उद्योग का सर्वाधिक विकास किस जिले में हुआ है? तो ग्रेनाइट उद्योग का सर्वाधिक विकास किसमें हुआ है? हमने पढ़ा था, जालौर जिले में ग्रेनाइट उद्योग का सबसे ज्यादा विकास हुआ। राजस्थान के किन्हीं चार कुटीर उद्योगों के उदाहरण जो है वो बताइए। तो ये तो मैंने आपको बता ही दिया था, कुटीर उद्योग जो कि छोटे पैमाने पर काम किए जाते हैं, जैसे मिट्टी से बर्तन बनता है, बांस से टोकरी बनती है, ठीक है, और हाथों से जो है बुनकर जो है वो कपड़े बनते हैं। इस तरीके से आप याद रखें। राजस्थान की वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है? तो भीलवाड़ा को कहा जाता है राजस्थान की वस्त्र नगरी। और क्यों कहा जाता है? तो ये क्वेश्चन जो है वो आप इसका आंसर जो है वो सोचें, चैप्टर हमने पढ़ा। राजस्थान के वृहद उद्योगों का वर्णन कीजिए, तो वही सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग और सीमेंट उद्योग जो कि डिटेल में हमने अभी पढ़ ली है। तो बिल्कुल पूरी तरीके से चैप्टर हुआ है complete, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर सिक्स जो है वह पढ़ने वाले हैं। तो जितना भी आप लोगों को पढ़ाया जाता है रेगुलर बने रहिए, रेगुलर ये चीजें पढ़िए, क्योंकि कोई भी कंपटीशन हो जहां आपका राजस्थान का जीके पूछा जाता है तो आप इन बुक से बिल्कुल नहीं बच सकते हो। तो नेक्स्ट वीडियो में हम परिवहन एवं पर्यटन के संबंध में पढ़ने वाले हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.